हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope सब बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं आपके लिए कुछ नया टॉपिक लेकर आई हूँ, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। आज हम इसमें वन वर्ड सीखेंगे। Question one, short amusing story about some real person और इवेंट। ऐसी छोटी कहानी जो वास्तविक पर्सन और वास्तविक घटना पर आधारित हो, जिसमें संगीत भी हो, तो ऐसी स्टोरी को हम क्या कहते हैं, ऐसी कहानी को हम क्या कहते हैं? आपको इसका वन वर्ड बताना है। हाँ, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनेक्डोट, एक छोटी सी कहानी, इसे हम एनेक्डोट कहते हैं। Next question two, one that opposes other. कोई जो दूसरों का हमेशा अपोज करता है, यानी कि विरोध करता है, तो ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं जो हमेशा किसी का विरोधी हो? उसे हम एंटागोनिस्ट कहते हैं, विरोधी। एक शब्द में क्या कहेंगे? Antagonist. Next question three, loss of ability to understand speech. जब हम समझने की अपनी क्षमता को खो देते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं? यानी कि हमारे साथ कोई अचानक कोई घटना घट जाए और हमें समझ में ना आए कि हम क्या बोलें, तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? तो उस स्थिति को हम कहते हैं अफेशिया, यानी बोली बंद हो जाना। Next question four, one who abandons his religious faith. कोई ऐसा व्यक्ति जो अपनी इच्छा से अपने धर्म को त्याग दे, अबेंडन मीन्स होता है त्यागना, तो ऐसे व्यक्ति को हम एक शब्द में क्या कहेंगे? हम एक शब्द में इसको कहेंगे अपोस्टेट। क्या बोलेंगे? अपोस्टेट, यानी कि जो स्वयं से अपना धर्म त्याग दे, स्वधर्म त्यागी, जिसे किसी भी धर्म में कोई विश्वास ना हो। Next question five, one who is greedy. ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही लालची हो, तो एक शब्द में इसको क्या कहेंगे हम? हाँ, हम इसको कहेंगे अवेरिसियस। अवेरिसियस मीन्स होता है लालची।
ठीक है, अवारिशियस मीन्स लालची। Next question six, a person appointed by two parties to solve a dispute. Dispute होता है झगड़ा, यानी कि किसी झगड़े को ख़त्म करने के लिए दो पक्षों के द्वारा एक व्यक्ति को बुलाना। जैसे कि किसी गांव में झगड़ा हो जाता है तो हम पंच को बुलाते हैं, तब हम उसको एक शब्द में क्या कहेंगे, तो हम कहेंगे उसको आर्बिट्रेटर यानी पंच। Next question seven, the absence of government in a country. ऐसा देश जिसमें किसी की कोई सरकार ना हो, यानी कि उसमें ना तो किसी का कोई कानून हो ना कोई नियम हो, तो इसको हम क्या कहेंगे? तो हम इसको कहेंगे, क्या कहेंगे? एनार्की। एनार्की मीन्स होता है अराजकता या निरंकुशता। Next question eight, a book और a work of art whose author is not known. ऐसी बुक यानी ऐसी पुस्तक या कला का काम जिस पर लेखक का नाम ना दिया गया हो, यानी कि उस पर ये नहीं मालूम है कि ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है, तो ऐसे बुक को, ऐसे वर्क को हम क्या कहेंगे? एनोनिमस कहेंगे, यानी कि गुमनाम। ऐसी कोई किताब या ऐसा कोई काम जो बिना नाम का हो। Next question nine, a government by the nobles. Nobles का मतलब होता है अमीर, कुलीन, रिच। ऐसे व्यक्ति सरकार जो अमीरों की सरकार हो, तो ऐसी सरकार को हम क्या कहेंगे? हाँ, क्या कहेंगे? अरिस्टोक्रेसी। अरिस्टोक्रेसी मीन्स होता है कुलीन तंत्र, मतलब कुलीन लोगों के द्वारा चलाई जाने वाली सरकार। Next question ten, killing और मर्डर फॉर पॉलिटिकल रीजंस। ऐसी हत्या जो किसी राजनीतिक कारण के द्वारा की गई हो, यानी किस ऐसी हत्या कैसी जिसमें कोई राजनीतिक कारण हो, कोई विशेष कारण की जो हत्या की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? असेसिनेशन कहते हैं। यानी असेसिन मीन्स होती है हत्या या निर्मम हत्या, ठीक है। यहाँ हम मर्डर नहीं लगाएंगे, मर्डर मीन्स भी हत्या होती है, लेकिन किसी विशेष पॉलिटिकल रीजन के कारण जो हत्या की जाती है उसे हम असेसिनेशन कहते हैं, ठीक है। तो आज हमने वन वर्ड्स को सीखा।